हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज हम अपना एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे कॉस्ट अकाउंटिंग का, और वो चैप्टर है हमारा overhead distribution. Cost accounting book का one of the most important chapter है ये वाला, एग्जाम में आता ही आता है। और इस चैप्टर में हमें दो टॉपिक करने हैं, एक टॉपिक करना है हमें PRODUCTION DEPARTMENT और दूसरा करना है हमें मशीन आवर रेट। तो चलिए फिर करते हैं आज की क्लास स्टार्ट। फर्स्ट टॉपिक के साथ, जैसे मैंने आपकी स्क्रीन पर शो कर दिया है, आप देखेंगे अगर कि हमारा चैप्टर नंबर 5 है OVERHEAD DISTRIBUTION। बुक जो मैं यूज करता हूं वो महेश्वरी एंड मित्तल की यूज करता हूं। टॉपिक है हमारा PRODUCTION DEPARTMENT, ठीक है। ये इसका एक फॉर्मेट है, अभी फॉर्मेट भी बता दूंगा कि मैंने कैसे बनाया है और क्यों बनाया है। उससे पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा इस चैप्टर में कि जो हम इसका फर्स्ट टॉपिक PRODUCTION DEPARTMENT शुरू कर रहे हैं, वो PRODUCTION DEPARTMENT है क्या। देखिए, हमारे पास दो टाइप के डिपार्टमेंट गिवन होते हैं क्वेश्चन में, एक होता है PRODUCTION DEPARTMENT और दूसरा होता है सर्विस डिपार्टमेंट। क्योंकि इस टॉपिक का नाम ही PRODUCTION DEPARTMENT है, तो हमें करना क्या होता है कि जितने भी एक्सपेंसेस है वो सब प्रोडक्शन में लिखने होते हैं, मतलब इन तीन में आने चाहिए। लेकिन एज पर दी क्वेश्चन हमें जो एक्सपेंसेस गिवन होते हैं वो पांचों में गिवन होते हैं, ठीक है। 1 2 3 for PRODUCTION DEPARTMENT and 1 2 for service department, पांचों में गिवन होते हैं। तो हम क्या करते हैं, पांचों में एक्सपेंसेस को एक तरीके से अपॉर्चमेंट करते हैं, जिससे हमने पांचों में अलग-अलग करके डिफ्रेंशिएट करके लिख दिया। उसके बाद टोटल किया, टोटल करने के बाद जैसे सपोज करो यहाँ पे टोटल आ गया, उसके बाद इन दोनों डिपार्टमेंट के जो एक्सपेंसेस हैं जो यहाँ पर टोटल आएगा उसको इस तरीके से क्वेश्चन में गिवन होता है कि वो कैसे करना होता है आपको, हम उसको इस तरीके से उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं कि वो इन तीनों में लिख देते हैं, इन दोनों वालों को ऐसे डिफ्रेंशिएट करके इन तीनों में लिख देते हैं सो that ये वाले हमारे जीरो हो जाएं। समझ में आ गया कि हमें करना क्या है इस टॉपिक के अंदर। सबसे पहले PRODUCTION DEPARTMENT, क्योंकि टॉपिक का नाम ही PRODUCTION DEPARTMENT है, तो मुझे जितने भी एक्सपेंसेस हैं वो सारे के सारे प्रोडक्शन में लिखने हैं। लेकिन कुछ एक्सपेंसेस सर्विस में दे रखे होते हैं, तो सर्विस वालों का टोटल करेंगे, एक एक करके तो करते नहीं है, टोटल करेंगे। टोटल जो आएगा उसको एक बार में इस तरीके से डिफ्रेंशिएट करेंगे कि इन तीनों में लिख देंगे सो that service department का जो टोटल है वो जीरो हो जाए। और यही इस टॉपिक में करना होता है और बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक में तीन क्वेश्चन है और तीनों के तीनों मैं आपको कराऊंगा। इसमें तीन क्वेश्चन है, तीनों के तीनों मैं कराऊंगा आपको, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं अब अपना। सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं। स्टूडेंट चाहे प्रोग्राम का हो या ऑनर्स का, सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। यहाँ पे देखेंगे, ये हमें यहां से कुछ इस टाइप से क्वेश्चन गिवन होता है। देखिए ये क्वेश्चन इस टाइप से गिवन होता है, ठीक है। चैप्टर नंबर 5 मैंने बता ही दिया है। Following figure have been extracted from the account of a manufacturing concern for the month of December 2010। ये कुछ भी ईयर हो सकता है, ये मुझे दे रखा है, ठीक है। ये मेरा है 5.1 और बिल्कुल सेम क्वेश्चन, ये ऑनर्स की बुक थी जो मैंने अभी आपको दिखाई थी, और ये वाले क्वेश्चन बिल्कुल सेम, ये हमारा यहां पर भी 5.1 ही है, वही है, यहाँ पे बस दिसंबर 2016 कर दिया गया है। इनडायरेक्ट मटेरियल दे रखा है X Y Z P Q, मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है X Y Z P Q, ठीक है। ये तीनों के तीनों डिपार्टमेंट है प्रोडक्शन के और ये दोनों सर्विस के। मैंने बताया था पांचों के एक्सपेंसेस हमें गिवन होते हैं, ये रहा, ठीक है। ये इनडायरेक्ट करके दे रखा है। इसके बाद यहां पर देखेंगे, यहां पर है इनडायरेक्ट वेजेस, वो भी हमें प्रोडक्शन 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 और ये मेंटेनेंस एंड स्टोर, ये जो मेंटेनेंस एंड स्टोर है ये हमारा सर्विस डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये मेंटेनेंस एंड स्टोर जो है वो सर्विस डिपार्टमेंट पी क्यू को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ध्यान से देखना ये वाला मेंटेनेंस एंड स्टोर, ये पी क्यू, पी क्यू क्या है मेरे पास, सर्विस डिपार्टमेंट। अब यहां पर ना उन्होंने ये लिखा नहीं है मेंटेनेंस एंड स्टोर के आगे पी क्यू, लेकिन ये ऑटोमेटिकली कंसिडरेशन है कि ये पी क्यू ही है। मैं यहां पर कह, कहते हो तो मैं लिख भी देता हूं, ये देखिए यहां पे मैं लिख देता हूं, ये हमारे पास है पी और क्यू, ठीक है, ये इसके है, ये इसका है और ये इसका है, ये वाला ऐसे क्लियर हो गया, ये पी क्यू हो गया। अब हम आगे चलते हैं। इसके बाद देखिए ये तो हमारे को जो खर्चे हैं ये सारे के सारे हमें अलग-अलग करके दे रखे हैं, तो इसमें तो हमें कोई दिक्कत है ही नहीं। हमें दिक्कत कहाँ आनी है वो अब मैं बता रहा हूं। जैसे दे रखा है power and lighting, rent and rates, insurance on assets, meal charges, depreciation, ये खर्चे दे रखे हैं मुझे, ठीक है, 6000 से लेकर और 3000 तक ये खर्चे दे रखे हैं। अब ये जो खर्चे हैं ये पांचों डिपार्टमेंट के हैं, लेकिन हमें एक्यूमुलेट करके दे दिया गया है ये खर्चा, मतलब 6000 रुपए वो department X Y Z P Q, वो अब वो पांचों डिपार्टमेंट का मिलाकर 6000 रुपए है। अब हमारे को ये देखना है कि एक्स वाई जेड में कितना कितना आएगा और पी क्यू में कितना आएगा। कई बच्चे कहेंगे सर इक्वल, इक्वल डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते। इसके लिए नीचे एक हमें टेबल दे रखी है, ये वाली टेबल। अब यहां से अगर मैं दिखाऊं आपको तो समझा देता हूं, वैसे मैं लिख के बताऊंगा अभी आपको ये चीज पूरी की पूरी, क्योंकि बहुत अच्छे से समझना है पहले। जैसे देखिए पावर, पावर किस चीज को किस चीज को रिफ्लेक्ट करती है, इनमें से, इनमें से देखेंगे। क्या पावर एरिया को रिफ्लेक्ट करती है? नहीं। कैपिटल वैल्यू ऑफ एसेट को करती है? नहीं। पावर करती है किलोवाट, किलोवाट आवर्स को। पावर रिप्रेजेंट करती है किलोवाट आवर्स को कि एक घंटे में कितने किलोवाट की जरूरत है, तो वहाँ पर उसकी रेशियो दे रखी है। तो हम इस रेशियो में 4000, 4400, 1600, 1500 एंड 500, इस रेशियो में इसको बांट देंगे। ये मैं आपको लिख के बताऊँगा एक एक करके, सारे के सारे हमें पढ़ने हैं और ये जो हमारे दे रखे हैं किस किस को रिप्रेजेंट करती है। इसके बाद नीचे दे रखा है कि, अ, from the following additional information, ये हमें दे रखी है, ठीक है, ये हमारे को बनाना है। अब मैं आपको लिख के कराऊँगा तो शायद ज्यादा अच्छा समझा पाऊँगा। क्वेश्चन मैंने आपको पूरा का पूरा पढ़ के बता दिया है। देखिए है क्या क्या, जरा हम उसकी बात करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो हमें दे रखा है फर्स्ट, फर्स्ट नंबर पर है हमारे पास इनडायरेक्ट मटेरियल। इनडायरेक्ट मटेरियल, अब इनडायरेक्ट मटेरियल कितना कितना दे रखा है वो यहाँ पर देखेंगे। देखिए जब मैं आपको लिख के कराऊँगा तो ये चैप्टर बहुत अच्छा लगेगा और बहुत अच्छा समझ में भी आएगा। ये दे रखा है X Y Z P Q दे रखा है, ये हम लिख लेते हैं 950, 1200, 200, 1500 और 400। ये हमारा सबसे पहला फर्स्ट हो गया। सेकंड नंबर पर क्या है, सेकंड नंबर का देख लेते हैं। देखिए सेकंड नंबर पर है मेरे पास इनडायरेक्ट वेजेस, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर है सेकंड। अच्छा एक क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले, ये क्वेश्चन है 5.1, ये ऑनर्स की बुक में है और 5.1 ही प्रोग्राम की बुक में है ये क्वेश्चन, ठीक है, ये याद रखना है आपने, ये वाला। सेकंड है इनडायरेक्ट वेजेस, और इनडायरेक्ट वेजेस कितना कितना दे रखा है, पी, ये देखिए एक्स वाई जेड और ये पी क्यू, यहाँ पे मेंशन है मेंटेनेंस और स्टोर, तो यहाँ पर ये जो है पी जो है वो मेंटेनेंस है और क्यू जो है वो स्टोर है, ठीक है। तो ये दे रखा है 900, 1100, 300, 1000 एंड 650। तो लिख लेते हैं Nine hundred, eleven hundred, three hundred, one thousand and six fifty. ये दोनों के दोनों मुझे डायरेक्टली गिवन थे। ये पांचों के पांचों में हमारे को बता रखा है कैसे कैसे है। अब हमें यहां से समझना है कि पावर की एंट्री क्या होगी। पावर टोटल दे रखा है सिक्स थाउजेंड। अब इसको कैसे लिखूंगा वो मैं आपको बताता हूं। अब यहां से आपको मेन फोकस करना है जो मैं अब बताना चाहता हूं। थर्ड नंबर पर है पावर। अब पावर का कैसे करेंगे? पावर के लिए मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा ध्यान रखना है यहां पर जो मैं लिख रहा हूं। देखिए, सबसे पहले तो पावर का टोटल है सिक्स थाउजेंड, तो यहां पर मैंने लिख दिया टोटल है मेरे पास सिक्स थाउजेंड, ठीक है। अब ये जो मैंने ब्रैकेट बनाया है ये क्यों बनाया है, इसका रीजन मैं आपको बता रहा हूं। अब ये जो एडिशनल इंफॉर्मेशन है ना, यहां से देखेंगे। अब हम एडिशनल इंफॉर्मेशन में देखिए कि पावर किसको रिप्रेजेंट करती है। पावर करती है किलोवाट आवर्स को, और उसकी रेशियो कितनी है four thousand, forty four hundred, sixteen hundred, fifteen hundred and five hundred. इन सभी में कॉमन अगर मैं बात करूं तो हंड्रेड कॉमन है। अगर मैं हंड्रेड कॉमन करके काट दूं तो क्या बच जाएगा ratio forty, forty four, sixteen, fifteen and five. Ratio बन गई। दोबारा समझ लो, forty, forty four, sixteen, fifteen and five, two zero, two zero, two zero, two zero सबसे कट गई। तो रेशियो बन जाएगी ये मेरी, मैं यहाँ पे लिख लेता हूं, जो हमारी है forty ratio forty four ratio sixteen ratio fifteen ratio five, और अपॉन में कर दिया इन सब का टोटल। टोटल कितना आ गया? टोटल आ गया वन ट्वेंटी। समझ में आ गया होगा जो मैंने लिखा है। अब मैं क्या करता हूं, इस वन ट्वेंटी से इससे कट कर देता हूं। अगर मैं इसे कट कर दूंगा तो कितना आ जाएगा, कट करने के बाद ये आ जाएगा फिफ्टी। अगर मैं इसको यहां से ये कट कर दूं तो ये आ जाएगा फिफ्टी। समझ में आ गया? फिफ्टी से इन सबको मल्टीप्लाई कर दो, फिफ्टी से इन सबको मल्टीप्लाई कर दो। जैसे फिफ्टी इंटू फोर्टी तो आ गया टू थाउजेंड, ये पहली वाला का आंसर आ गया। फिफ्टी इंटू फोर्टी फोर तो आ गया twenty two hundred. Fifty into sixteen का मतलब एट हंड्रेड, फिफ्टी इंटू फिफ्टीन का मतलब हो गया seven fifty, and fifteen into five का मतलब हो गया टू फिफ्टी। वो जो मेरे सिक्स थाउजेंड थे वो इस रेशो में मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। ठीक है, आप इक्वल नहीं करेंगे, वो आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन से उस एक्सपेंसेस की रेशो बनानी है और उसके बाद उसको इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है। समझ में आ गया है?
अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्या है जरा नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास रेंट एंड रेट्स, वो कितना है 2800। अब मुझे ये देखना है कि रेंट किस चीज को रिफ्लेक्ट करता है। रेंट, रेंट तो एरिया को ही करेगा, क्योंकि देखिए कितना बड़ा एरिया है उस एरिया के अकॉर्डिंग उतना ज्यादा रेंट होगा, तो रेंट करेगा एरिया को, ठीक है। और भी नाम पढ़ लो आप एक बार आपको समझ में आ जाएगा। कैपिटल वैल्यू को रेंट नहीं कर सकता, किलोवाट को नहीं कर सकता, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज को रेंट नहीं कर सकता, डायरेक्ट लेबर आवर्स को नहीं कर सकता, नंबर ऑफ मेटेरियल रिक्विजिशंस को नहीं कर सकता। तो एरिया किसको कर सकता है? सिर्फ और सिर्फ रेंट को, मतलब रेंट कर सकता है एरिया को। चलिए अब नेक्स्ट नंबर पे हम लिखेंगे यहां पर, फोर्थ नंबर पर है मेरे पास रेंट, रेंट एंड रेट्स है, rent and rates, rent and rates. अब इसकी भी सेम हम ऐसे ही वो बनाएंगे और टोटल है 2800, टोटल है 2800। अब जरा देखते हैं 2800 का क्या होगा। हमने देखना है एरिया से। अब एरिया की रेशियो बनाएंगे। एरिया है 4000, 4000, 3000, 2000 एंड 1000। तो 1000 कॉमन आ गया, 4 4 3 2 1, ये रेशियो बन गई। ये आ गई 4 ratio 4 ratio 3 ratio 2 ratio 1। और टोटल कितना आ गया? टोटल आ गया इसका 14। अब अगर मैं इसको इससे कट कर दूं तो कितना आ जाएगा? 200 आ जाएगा। समझ में आ गया? अब आपने क्या करना है, 200 इंटू फोर का मतलब हो गया 800, 800, 600, 400 एंड 200। समझ में आ रहा होगा मैं क्या कर रहा हूं। मैंने इस 200 को इन सभी से मल्टीप्लाई करके एक एक करके लिख दिया इन सब में। ये मेरा नेक्स्ट आ गया। अब हम चलते हैं फिफ्थ पॉइंट की तरफ। फिफ्थ पॉइंट क्या है, फिफ्थ पॉइंट पे देखते हैं। पावर हो गया, रेंट हो गया। अब है इंश्योरेंस ऑन एसेट्स, वो टोटल एक्सपेंसेस है मेरे पास 1000 का। अब इंश्योरेंस किस चीज को करेगा रिफ्लेक्ट? एरिया को नहीं करेगा insurance, capital value of asset. Area insurance किसका है? एसेट का है। और कैपिटल वैल्यू ऑफ एसेट, अगर आपके पास एक कार है, सपोज करो, अ, मारुति 800, एक के पास एक कार है वरना, एक के पास कार है बीएमडब्ल्यू, तो सभी वैल्यू का जो इंश्योरेंस है वो अलग-अलग होगा, क्योंकि जितनी महंगी एसेट की वैल्यू होगी उतना ज्यादा इंश्योरेंस पे करना होगा। तो जो इंश्योरेंस ऑन एसेट्स है ये हमारा किसको रिफ्लेक्ट करेगा? कैपिटल वैल्यू ऑफ एसेट्स को। अब इसकी रेशियो देखिए कितनी है। इसकी रेशियो है मेरे पास one lakh, one lakh twenty thousand, eighty thousand, sixty thousand and forty thousand. इन सभी में 20,000 कॉमन आप देख सकते हैं। 20,000 से सारे के सारी चीजें डिवाइड हो सकती है, तो five six five six four three two ये बन जाएगी हमारी।
क्या है हमारे पास? इंश्योरेंस, हमारे पास है इंश्योरेंस ऑन एसेट्स है, इंश्योरेंस ऑन एसेट्स। और इसकी रेशियो मैंने क्या बताई है अभी आपको? टोटल, टोटल कितना है इसका? 1000। और ये है हमारे पास 5 6 4 3 2, 5 ratio 6 ratio 3 ratio 4 ratio 3 2, 4 3 2, ये 4 है, ठीक है। और ये आ जाएगा 11 15 20, 20 आ गया, तो ये कट गया, ये आ गया 1, ये आ गया 5 0। कितना हो जाएगा? 50 into five, two fifty, three hundred, two hundred, one fifty और 100। आप इसका टोटल भी करके देखेंगे तो 1000 आ जाएगा। 550, 750, 900, 1000। समझ में आ रहा है? ये हमारे पास इंश्योरेंस आ गया। अब नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट है मेरे पास मील चार्जेस। मील चार्जेस का टोटल दे रखा है 3000। और मील किस चीज को रिप्रेजेंट करेगा? एरिया को नहीं करेगा, मील होता है खाने वाला। एरिया को नहीं करेगा, कैपिटल वैल्यू ऑफ एसेट्स को नहीं करेगा, किलोवाट आवर्स को नहीं करेगा, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज। मील खाएगा कौन? एम्प्लॉइज। एम्प्लॉइज की रेशियो क्या है? 90, 120, 30, 40 एंड 20। 10 कॉमन है तो 9, 12, 3, 4, 2, इन सब में 10 कॉमन है, आप देख सकते हैं। तो 9, 12, 3, 4, 2। सिक्स्थ है मेरे पास मील चार्जेस। मील चार्जेस की अब हम रेशियो बना लेते हैं, इनटू में कर दिया 3000 और रेशियो है हमारे पास 9 12, 9 ratio 12 ratio 3 4 2, 3 ratio 4 ratio 2 और टोटल ये आ गया 30। तो ये कट के आ जाएगा यहाँ से 100। अब इसे 100 को अगर मैं करता हूँ तो क्या हो जाएगा? अगर मैं बात करूँ बिल्कुल सिंपल सा, इस 100 से इन सबको मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा 900, 1200, 300, 400 एंड 200। ये आ गया। टोटल करेंगे तो 3000 आ जाएगा। 21 प्लस 24 प्लस 28 प्लस 2, 30, 3000 ये आ गया।
अब लास्ट पॉइंट हमें दे रखा है इसके अंदर, और वो पॉइंट है हमारा डेप्रीसिएशन। अब डेप्रीसिएशन के बारे में हमें एक बार ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। डेप्रीसिएशन है सिक्स परसेंट का पर एनम, याद रखना per annum. Capital value of assets, capital value मेरे पास है। अब हम क्या करेंगे इसके लिए, ध्यान से देखना। पहले तो ये देखना है कि हमें कितने महीनों का या फिर पूरे साल का या फिर क्या हमें डाटा गिवन है, स्टार्टिंग में पढ़ते हैं। मंथ ऑफ दिसंबर, सिर्फ एक महीने की बात कर रहे हैं हम लोग, सिर्फ एक महीने की, याद रखना मंथ ऑफ दिसंबर दे रखा है हमें, ठीक है। और अगर मैं बात करूं, मुझे जो डेप्रिसिएशन रेट है वो जो सिक्स परसेंट का दे रखा है वो पर एनम दे रखा है। तो अब मुझे उसकी कैलकुलेशन कैसे करनी है वो मैं आपको बता देता हूं, ये आप देख सकते हैं, दिख रहा है, ये रहा। अब हम क्या करेंगे, ये रहा सिक्स परसेंट पर एनम है, तो हम यहाँ पे कर देते हैं इसके लिए सबसे पहले सेवन पॉइंट डेप्रिसिएशन। देखिए डेप्रिसिएशन जैसे मैं बता रहा हूं, एक का मैं आपको लिख के बता रहा हूं, यहां पर एसेट की वैल्यू है वन लाख, पहले वाले का मैं लिख के बता रहा हूं, बाकी वाले का ओरली बता दूंगा। तो देखिए कैसे करेंगे इसका, यहां पर हम करेंगे वन लाख इंटू में सिक्स परसेंट, और क्योंकि एक महीने का निकालना है इंटू में वन बाय ट्वेल्व, तो ये निकल जाएगा। कितना हो जाएगा इस तरीके से, यहां पर देखिए अगर हम one lakh into six percent divided by twelve, तो आ गया फाइव हंड्रेड। तो यहां पर मैं लिख दूंगा ऐसे फर्स्ट वाले का फाइव हंड्रेड। आप इसी का वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड करके करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एसेट की वैल्यू देखिए क्या है वन ट्वेंटी, फिर एट्टी, फिर सिक्सटी, फिर फोर्टी। आप यहाँ पे वन ट्वेंटी करेंगे तो आ जाएगा सिक्स हंड्रेड, एट्टी करेंगे तो आ जाएगा फोर हंड्रेड, और अगर सिक्सटी करेंगे तो आ जाएगा थ्री हंड्रेड, और अगर फोर्टी करेंगे तो आ जाएगा टू हंड्रेड। समझ में आ गया? मैंने एक का बताया, ये सिर्फ, ये सिर्फ और सिर्फ मैंने बताया है एक्स का। बाकियों का आप ऐसे करेंगे तो इसका टोटल इस तरीके से आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, इसमें आपके सारे के सारे एक्सपेंसेस पूरे हो गए। अब हम यहाँ पे कर देते हैं टोटल, यहाँ पर आ जाएगा टोटल इन सभी का, इन सभी का टोटल आ जाएगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, कितना कितना आ गया जरा हम एक बार वो लिख लेते हैं। 950 plus 900 plus 2000 plus 800 plus 250 plus 900 plus 500। तो पहले वाले का आ गया 6300, इसका टोटल लिख लीजिए, यहाँ पर ही आ जाएगा फर्स्ट वाले का 6300, ऐसे सेकंड वाले का हो जाएगा 1200 plus 1100 plus 2200 plus 800 plus 300 plus 1200 plus 600। तो नेक्स्ट वाले का आ गया 7400।
Two hundred plus three hundred plus eight hundred plus six hundred plus two hundred plus three hundred plus four hundred, तो आ गया ट्वेंटी एट हंड्रेड। ये मैं आपको वो लिखता जा रहा हूँ जो मेरे पास इनका टोटल आ रहा है। ये तो आ गए प्रोडक्शन के तीनों, अब आएंगे सर्विस के। Fifteen hundred plus one thousand plus seven fifty plus four hundred plus one fifty plus four hundred plus three hundred, तो आ गया ये वाला मेरे पास fifteen hundred plus one thousand plus seven fifty plus four hundred plus one fifty plus four hundred plus three hundred, thirty six hundred आ रहा है मेरे पास। कुछ ना कुछ गड़बड़ है, देखेंगे एक बार इसे। Fifteen hundred plus one thousand plus seven fifty plus four hundred plus one fifty plus four hundred plus three hundred, forty five hundred ये आ गया। एंड लास्ट है four hundred plus six fifty plus two fifty plus two hundred plus one hundred plus two hundred plus two hundred, तो आ गया टू थाउजेंड का ये आ गया। ये आ गया। यहां तक मेरे को समझ में आ चुका है, ये आ गया मेरा टोटल। अब ये, ये जो मैंने बनाया है that is apportionment, ये सबका अपोर्शनमेंट कर दिया सभी एक्सपेंसेस का। अब मुझे करना क्या है, इस, इसके अंदर जो जिस चीज के लिए मैं क्वेश्चन कर रहा हूं वो क्या है, इन दोनों को जीरो करना है और इन तीनों में डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। किस तरीके से वो होगा वो हमें यहाँ पे चेक करना है। मतलब डिपार्टमेंट जो है मेरे पास पी और क्यू को खत्म करना है। अब मुझे डिपार्टमेंट पी और क्यू को खत्म करना है। अब कैसे करेंगे जरा वो यहां पे देखते हैं। देखिए डिपार्टमेंट पी जो है, डिपार्टमेंट पी जो है वो है मेंटेनेंस का, और डिपार्टमेंट क्यू जो है वो है स्टोर का। मैं आपको पीछे दिखा देता हूं तो शायद ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। यहां देखिए डिपार्टमेंट पी है मेरे पास, ये रहा मेंटेनेंस, और डिपार्टमेंट क्यू है स्टोर। अब ये किस रेशो में बटेंगे वो मैं आपको यहां पे बता रहा हूं। यहां देखेंगे ये दे रखा है मुझे, पी है मेंटेनेंस, आपके फैक्ट्री या फिर जहां पे भी आपका वर्क प्लेस है, जहां पे प्रोडक्शन करते हैं या फैक्ट्री है आपकी, वहां पर आपको मेंटेन, आपको मेंटेन का मतलब आपकी फैक्ट्री को मेंटेन कौन करता है, वहां पर जो भी मेंटेन करता है वो यहां पर दो एक्सपेंसेस हैं जो सिर्फ एक्स वाई जेड में है, पी क्यू के तो खत्म हो गए। एक है डायरेक्ट लेबर आवर्स और दूसरा है नंबर ऑफ मटेरियल रिक्विजिशंस। अब आपको मेंटेनेंस को देखना है। मेंटेनेंस एक बात बताइए, डायरेक्ट लेबर करेगी मतलब आपकी वेजेस वाले लोग करेंगे या फिर मटेरियल करेगा? मेंटेनेंस करते हैं हम लोग लेबर से। कोई भी डिपार्टमेंट, कोई भी फैक्ट्री, कोई भी वर्क प्लेस जो मेंटेन होता है वो करता कौन है? लेबर। तो मेंटेनेंस एक्सपेंसेस, पीड एक्सपेंसेस को इस रेशियो में हम डिवाइड कर देंगे। समझ में आ गया किसमें? Thirty six hundred, thirty two hundred and twenty two hundred, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो यहां पे लिखेंगे department P. अब डिपार्टमेंट पी को किस रेशो में करना है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं। वो रेशो है हमारे पास और इनटू में उसका टोटल एक्सपेंसेस कितना है, 4500। ठीक है, क्या रेशो थी, 3600, 3200 एंड 2200। ये देखिए आप, ये रहा 36, 32 एंड 22, सब में 200 कॉमन है, तो आ गया 18, 16 एंड 11। तो रेशो बन जाएगी 18 रेशो 16 रेशो 11, अपॉन में आ गया 45। तो इसमें तो कोई पंगा ही नहीं है, यहाँ पर ये कट जाएगा तो ये आ गया 100, 100 को इससे किया तो ये आ गया, इसको इसी से लिख देते हैं 1800, सेकंड वाला आ गया 1600 और ये आ गया 1100 और ये आ गया 4500 और ये हमने कर दिया लेस, माइनस में कर दिया। ठीक है, अब ऐसे ही हम करेंगे डिपार्टमेंट, अब हम करेंगे डिपार्टमेंट क्यू। अब डिपार्टमेंट क्यू में क्या करते हैं जरा उसकी बात करते हैं, और इनटू में उसके टोटल खर्चा कितना है 2000 का। क्यू है स्टोर, और स्टोर के अंदर रखा जाता है सामान, और सामान क्या है मेरे पास, नंबर ऑफ मटेरियल रिक्विजिशंस ये दे रखा है, उसकी है 965, तो 9 रेशो 6 रेशो 5 अपॉन में 20, तो ये कट के आ गया 100। तो यहाँ पर हो जाएगा, अगर मैं इसकी बात करूंगा 900, 600 एंड 500, और ये आ गया 2000 और वो भी नेगेटिव। ये ख़त्म, ये ख़त्म। अगर मैं बात करूं अब इस सब की टोटल की, तो क्या हो जाएगा, ये तो जीरो और ये जीरो, इसका टोटल कर दिया तो कितना आ गया, ये आ गया, अ, 2700 और ऐड कर दिया तो सात और नौ हज़ार ये आ गया, इसका किया तो आ गया 9600 ये आ गया, और इसका किया तो आ गया 4400 ये आ गया। ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। ये आ गया total overhead, total production overhead, ये आ गया टोटल प्रोडक्शन ओवरहेड्स, ये वाला हमारे पास।
ये आंसर आ गया। ये हमें करना था सबसे पहले। फर्स्ट जो हमारा था क्वेश्चन वो ये था। मतलब है क्या क्वेश्चन को अगर हम ध्यान से समझे तो जैसे मैंने आपको बताया कि ये हमारा लास्ट में आंसर आ गया nine thousand, ninety six hundred and forty, four hundred, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, आपका काम क्या है, सबसे पहले जो आपके एक्सपेंसेस इंडिविजुअली गिवन है, जैसे इंडिविजुअली गिवन थे वो तो हमने एज it is लिख दिए। अगर आपके पास एक्सपेंसेस क्लब्ड करके दे रखे हैं तो आपने क्या किया, उस क्लब्ड वाले एक्सपेंसेस को अपोर्शनमेंट के थ्रू एक तरीके से अपोर्शनमेंट कर दिया, अलग-अलग डिवाइड कर दिया रेशियोज में। उसके बाद आपने उसका टोटल किया, टोटल करने के बाद आपके पास ये आ गया। इसके बाद आपने जिन जिन को आपने एलिमिनेट करना है उन दोनों को आपने एलिमिनेट कर दिया, जैसे यहाँ पर इन दोनों को किया है। रेशियो वो आपको क्वेश्चन में बताएंगे, कोई ना कोई इंफॉर्मेशन होती है या फिर डायरेक्टली गिवन होती है। आगे वाले क्वेश्चन जो आपको मैं कराऊंगा, एक क्वेश्चन में उसमें डायरेक्टली भी गिवन है, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे आपने उसमें बांट के और टोटल कर देना है। बस ये क्वेश्चन है और ये हमारे एग्जाम में बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए तो मैं आपको एक ही क्वेश्चन करा रहा हूं, पहले इसको अच्छे से समझ लीजिए। नेक्स्ट क्लास में मैं कराऊंगा आपको इसके आगे के क्वेश्चंस। किसी को कोई भी डाउट हो तो वो मेरे से डिस्कस कर सकता है। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन के साथ।